गुद्वानिक सुदें, क्यास 12th English Medium विशह है आपका हुपिणी आज पढ़ेंगे दिन्दी का पार्ट शे जिसका नाथ में शौर ये गाठा थीखे प्लास आपकी 12th English Medium विशह है आपका हुपिणी और आज पढ़ने आपके पार्ट होए शौर ये गाठा अब इस पार्ट हम पढ़ेंगे कुणे कभी तब तक पढ़ने वाले पार्ट शे शौर ये गाठा कबसे पहर के हम बात करें इस पार्ट की कभी जीए गाठाव जो पार्ट के कभी हैं कौन है जीवर पल्चे पार्ट के जीवर पल्चे को देख लेते हैं कि उनका जन्म कभी कुण को जीवर पल्चे को आपके कभी जीवर पल्चे पढ़ेंगे में हुआ था कभुआ कर जाने के भूषण जी का तो 1613 इसमें उत्तर प्रदेश के कांट्बूर शहर में हुआ था हिंदी के प्रस्त जित्र कभी चित्ता में और मतिरां के भाई कहे जाते हैं आपको भूषण की उपादी चित्रपूट के महराद आपकी वित्त्यू सत्तर पंद्रा इश्वी के आसपाद मानी जाती है तो इनका की जर्म का तब कर दूँआ था हीकुषए चीज़ तो इसके बाद से नाम से कहते हैं शौर एक जाओ तो शर्म के बाद तरही इसके बार कि इसके बार की आजिए करा में अन्य तहल में इसके बार कि ऐसे के पुरुष के समान पुरुष के समान पुरुष से लड़ी और विजय कोई और अपने राजे लोग से गातिया अब हम इसको पढ़ा तो हम भी ऐसा कर सकते हैं जब इसा कर सकती है तो हम भी तो हमारे घर पर हमारे देश पर कभी किसी प्रकार को सब्सक्राइब लड़ सकते हैं तो जो कभीता यहां में महारे पूशर जेलिए हैं उनमें वी रस्त जो है वी रस्त करता है उत्रोग होती राथा वह वह भी नायों वी उनके शब्सक्राभ अब देने थी अगे देखते हैं भूशर चत्रपरी से वाजी और सट्रसाथ की युद्वीता गांशीता दयागता वह ब्यापत बढ़नें कि अब यहां की इमाना दाता है कि जो सिवाजी महारास पे वह बहुत इंगीत पे उन्होंने जोद्रड़ा चाहे को उन्ने दुश्मन हों चाहे को राजित आदा औ पूश्मन हों पूश्मन हो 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 इस पार्ट के जो कभी है जिक उनका जन क्या होता है आपको भी 1280 तेरा जीशन में उनका जन माना जाता है इसके बाद मृत्यू का प्री तो 1715 में भी जन्मिस्थान की तो उनका जन्मिस्थान था उत्रप्रदेश का कार्फुर्फ शहर कि आपको पाता है कि प्रणा जो हुआ जो जो ऑस प्रफार को पढ़ेंगे दो रही जिसी को अधोर तो शिवाजित के और कौन-कौन-कौन से पर इंवान को टर्शन परीज़ेंगा तो सब्सक्राइब है इसकी तो पर्शनाइब यहां था लेकिन आपको एग्जाम में जो कि पूछते हैं तो आप उसे दो रशनाइब याद को ही श्यवागुशाट और श्यवागावी तो इनके ब्रहुत ग्रंथ हैं पॉड़कों से शिवा भूशन और शिवा भापनी ये इनके ब्रशनाओं की वज़र से इनकी साहित का ब्रटम रास्थी कभी माना जाता है तो यह आपने पढ़ा जो पढ़ रहे हैं आपने इनके ब्रशनाओं की वज़र से इनको क्या दिया गया रास्थी कभी करना में तो यह आपने पढ़ा जो पढ़ रहे हैं सब्सक्राइब करना में क्या बताना चाहिए तो अब हम आजा रहे हैं इसके सारांसपर तुरीदिकार में पीर भाव की कभीता सब्सक्राइब की बताया है कभीता में इसका मात्रणी क्यों देशच्य होता है कि वह को शुक्ता से सीखे या आदी ऐस की भीता सुण शौन की पादी कि यृटे से व्यां निदुन आपके वादे से व्यां प्योजे से ताकि आप कमी वुशन के आप सी आणके बाले में जानसे दिए यासी अकि देश कि जो भी को जानते हैं समाज के बारे में वह आपको उस व्यक्ति का जगने का क्या सब्सक्राइब कि इस अंदर में भूषण का संपूर रजना कर दिखार को बीर्भाव का अंजर प्रभाव देता है यहां कि भूषण जी ने दिखार की कमिताओं को क्या दिया गया है एक वी डत्रोट करने लगते हैं जी शेता करने लिए हैं इस सब्सक्राइब पार और दो कि अपनी तो आपने दो कि अपनी प्रकाइब पूर्पी जाने हैं तो आ हमें तो क्या गर्णा पड़ेगा महान बनाना पड़ेगा आप कैसे कुई हमाती जाने कैंट तो गुण कोंदो कि आप यहां पर अच्छा करना सचा पूना हमेशा भूप नही पर अब जहां करना आपकए आपको तो यहां कि आप नहीं काम करते कि मैं राजा हूं तो आपको करने आप प्री आप अच्शे कोई रोगोंगे तो आप धी क्या था विदी स्वाजी की सभा अवार मुष्टे अची कह आप ली après है कि श्रफित शेरा धाल के अठे़के क। आमले प्रस्टान करने करने लगते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब कर दोड़ने लगती है यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं कि दुसक्राइब करते थिए तो यह तो यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं कि यहां पास भाला था विर्शिवाज के पास भाला था बुजन्गी नहीं कहा जाता नाकिल के समान मों चलता था दिश्टा क्या हो जाएगा देल पास प्रवार प्रवार क्या हो जाएगा अल्वा ठीक है तो आप दीवरी शम्तार पर उसके मौक में रूट करीजे प्रवार के वार घ्राव करें हैं और अब इसके बाद इस पार ने प्रश्टा को था रहा है है तो अब कर दीवरी अब इसे का तरीशे नोट करीजाए जाए वाप्णिन शॉटार को करें एक प्रश्टां के ख़ते हैं झाल झाल